वीके नियूज राश्ट्र के नाम में स्मैक तसकर इसलाम के मकान पर बुल्डोजर चला कर उसे समीन टोस्ट कर दिया ये कारवाई बीडिये की टीम में की है और कारवाई के दुरान कैंट और फरीतपुर पुलिस भी मौके पर मौझूद रही और भारी पुलिस बस बो भावे तैनात किया गया आपको बताते कि फरीतपुर के गाव बहरा के रहने वाले इसलाम चर्चिद इनामी स्मैक तसकर तैमूर उर्फ भूला का साती है भूला इन दिनों दिल्ली की जेल में बंद है अभी तक कुछ वक्त पहले ही योगी सरकार ने नशे के कारोबारियों के खिलाफ जंग छेड़गा उनका विगुल फूगा था और जिसके बाद से यूपी पुलिस लगातार इन तसकरों की धर पकड़ में लगी हुई थी और वहीं दूसरी तरफ लगे हाद योगी का बुल्डो जरून की काली कमाई के सामराज के को द्वस्त कर रहा था आईए अब आपको सुनाते हैं इस मामले की जानकारी देते हुए पुलिस अधिकारी का क्या कुछ कहना है थाना केंट के अंतरगत एक महिला है शाहिदा जो पत्नी है इसलाम की ये रहने वाले फरिदपूर थाना चेतरी के अंतरगत में इनका एक भवन था जो बरेली विकास पराधिकरण के जो मांचित्रिया उसके जो गाइडलाइन से उसके अनुरूप नहीं था और नहीं इन्होंने अन्मती ली थी तो उसी क्यादार पर बरेली विकाश परादी करण के दौरा इसमें इनको जो नोटीस दिया गया था और उसको डिमॉलिश किया है और साथ में महाँ पुलिस बलो पलब्ट कराए गया था जिसे की कानून भी होसता कि समस्य ना और साथ महेला है इसके पती Whoo पूर में मालक तस्क्रों के जो पतार थे उसमें भी ये जेल में और और उसके छिलाब भी इसमें पूर में भी कारवाई की गई है हलाक यह कोई पहला मामला नहीं है इससे पहले भी कई बिल्डिंगों को पहले ही गिरा चुके हैं और ऐसे में इन खारवाईयों से ऐसा लगने लगा है कि बरेली में स्मैक तसकरों पर अब बीडिये का बुल्डोजर यानि की योगी का बुल्डोजर भारी पढ़ने वाला है क्योंकि पिछले कुछ वक्त से बरेली में ड्रग्स के मामले लगातार सामने आ रहे थे यहां फिर यू कहें कि बरेली इन दिनों तसकरों का अड़ा बन चुका था उनका गढ़ बन चुका था लेकिन योगी राज में किसी भी अपरादी का गढ़ बन जाए ऐसा कैसे हो सक तो लीजिए फिर चल गया बुल्डोजर और एक और अपराधी के काली गमाई से खड़े की हुए काले समराज्य को धुस्त कर दिया गया अब इस कारवाई पर और योगी पुलिस की यूपी पुलिस की एक्शन पर आपकी कह रहा हैं मैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और देखते रहें वीके न्यूस धन्यबाद